Welcome to LearnTogether. मेरा नाम है संजना और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं भारत की स्थिति से संबंधित प्रश्न को। ये प्रश्न बिहार शिक्षक भर्ती, बिहार दरोगा, बिहार एसएससी और इसके साथ साथ भारत में होने वाली सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है। तो आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आते हैं हम लोग अपने पहले प्रश्न पर। हमारा जो पहला प्रश्न है ये है, भारत का कौन सा भू आकृति विभाग प्राचीनतम है? भारत का कौन सा भू आकृति विभाग जो है ये प्राचीनतम है? तो प्रायद्वीपीय पठार, समुद्र तटीय मैदान, उत्तरी पर्वतीय प्रदेश या फिर गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान। तो भारत का कौन सा भू आकृति विभाग जो है प्राचीनतम है? तो प्रायद्वीपीय पठार जो है ये क्या है? ये प्राचीनतम है। प्रायद्वीपीय पठार जो है ये इनमें सबसे ज़्यादा प्राचीनतम है। सियाचिन है। अब हमें बताना है कि सियाचिन क्या है। तो ये भारत और म्यांमार के बीच का सीमांत क्षेत्र है, भारत और पाकिस्तान के बीच का हिमनद सीमांत क्षेत्र है, भारत और पाकिस्तान के बीच का रेगिस्तान सीमांत क्षेत्र है या फिर भारत और अफगानिस्तान के बीच का सीमांत क्षेत्र है। तो सियाचिन क्या है? तो सियाचिन की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये भारत और पाकिस्तान के बीच हिमनद सीमांत क्षेत्र है, हिमनद सीमांत क्षेत्र है सियाचिन। प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारतवर्ष किस द्वीप का अंग था? ये कांची द्वीप का अंग था, कुश द्वीप का अंग था, पुष्कर द्वीप का अंग था या फिर जम्बू द्वीप का अंग था। प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारतवर्ष किस द्वीप का अंग था? तो ये जम्बू द्वीप का अंग था। प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारतवर्ष जो है ये जम्बू द्वीप का अंग था। ओडिशा में एपीजे अब्दुल कलाम के नाम से किस द्वीप का नाम रखा गया है? तो एपीजे अब्दुल कलाम में के नाम से किस द्वीप का नाम रखा गया है ओडिशा में? लक्षद्वीप का, व्हीलर द्वीप का, अंडमान द्वीप का या फिर द्वीप का। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि ओडिशा में जो व्हीलर द्वीप है उसका नाम बदल करके डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के नाम पर रखा गया है, यानी डॉक्टर ए, डॉक्टर अबुल कलाम द्वीप इसका नाम रखा गया है। और ये कब बदला गया? तो ये 2015 में इससे बदला गया है। सितंबर 2015 में इसे क्या किया गया, इसके नाम को बदला गया है। व्हीलर द्वीप कहाँ पर? तो उड़ीसा में। और उड़ीसा में इसके नाम को बदल करके क्या कर दिया गया है? तो इसके नाम को बदल करके डॉक्टर अबुल कलाम द्वीप कर दिया गया है।
सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के किस भाषा में किया गया? सर्वप्रथम इंडिया शब्द का प्रयोग भारत के किस भाषा में किया गया? तो ये फारसी में, अरबी में, उर्दू में या फिर ग्रीक में। तो सर्वप्रथम इंडिया शब्द का जो प्रयोग है वो ग्रीक भाषा में किया गया। किस भाषा में? ग्रीक भाषा में। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणी सीमा है। भारत के मुख्य बिंदु का यानी मुख्य भूमि जो है उसका दक्षिणी सीमा क्या है, दक्षिणी बिंदु क्या है? तो आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश, छः डिग्री आठ मिनट उत्तरी अक्षांश, छः डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश या फिर सात डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश। तो भारत के मुख्य भूमि की जो दक्षिणी सीमा है वो कितने अक्षांश पर है? तो ये है आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। राम सेतु निम्नलिखित में से कहाँ पर स्थित है? राम सेतु कहाँ पर स्थित है? बोरिंग जल डमरू मध्य में, पाक जल डमरू मध्य में, जिब्राल्टर जल डमरू मध्य में या फिर कील नहर में। तो राम सेतु जो है ये कहाँ पर स्थित है, कहाँ स्थित है? तो ये है पाक जल डमरू मध्य में। कहाँ पर? पाक जल डमरू मध्य में। भारतीय मानक समय आधारित है। भारतीय मानक समय जो है ये आधारित है तो ये साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर, साढ़े बयासी डिग्री पश्चिमी देशांतर पर, अस्सी डिग्री पूर्वी देशांतर या फिर अस्सी डिग्री पश्चिमी देशांतर पर। तो भारतीय मानक समय आधारित है किस पर? तो ये आधारित है साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर यानी कि बयासी डिग्री तीस मिनट पूर्वी देशांतर पर ये स्थित है। इंदिरा पॉइंट किसकी दक्षिणी नोक है? इंदिरा पॉइंट जो है ये किसकी दक्षिणी नोक है? मालदीव की, लक्षद्वीप की, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की या फिर धनुषकोडी की। इंदिरा पॉइंट जो है ये किसकी दक्षिणी नोक है? तो ये जो है अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की दक्षिणी नोक है। इंदिरा पॉइंट अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की दक्षिणी नोक है। और ध्यान रहे कि ये भारत का भी दक्षिणतम बिंदु है। अगर भारत के मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु पूछे तो ये दूसरा हो जाएगा, लेकिन अगर पूछे कि भारत का दक्षिणतम बिंदु क्या है, यानी ओवरऑल पूरे भारत का दक्षिणतम बिंदु पूछेगा तो ये इंदिरा पॉइंट होगा। और इंदिरा पॉइंट जो है ये अंडमान और निकोबार द्वीप समूह का भी दक्षिणी पॉइंट है। भारत का प्रामाणिक समय उस स्थान का स्थानीय समय है जो स्थित है, यानी भारत का जो टाइम लिया गया है वो किसके पास में स्थित है? इलाहाबाद के समीप है, भोपाल के समीप है, दिल्ली के समीप है या फिर कोलकाता के समीप है? कहाँ पर है? तो ये कहाँ है? इलाहाबाद के समीप है। कहाँ पर है? इलाहाबाद के समीप है ये।
निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? यहाँ पर जो गलत है उसे बताना है, कौन सा युग्म सही नहीं है। हरिद्वार उत्तराखंड, अलवर राजस्थान, मदुरै तमिलनाडु, झांसी मध्य प्रदेश। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि हरिद्वार उत्तराखंड में है, अलवर राजस्थान में है, मदुरै जो है ये तमिलनाडु में है, लेकिन झांसी जो है ये मध्य प्रदेश में नहीं है। झांसी मध्य प्रदेश में नहीं है, बल्कि ये कहाँ पर है? तो ये उत्तर प्रदेश में है। झांसी मध्य प्रदेश में नहीं है, बल्कि ये उत्तर प्रदेश में है। इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और ग्रीनविच मानक मीन टाइम में कितने का अंतर है? यानी कि ग्रीनविच मीन टाइम और इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो है इसके बीच में कितने का अंतर है? पाँच घंटे तीस मिनट, पाँच घंटे चालीस मिनट, पाँच घंटे दस मिनट या फिर पाँच घंटे बीस मिनट। तो इसमें कितने का टाइम यानी दोनों के बीच में अंतर कितने का है? तो दोनों के बीच में अंतर है पाँच घंटे तीस मिनट का। कितने का? पाँच घंटे तीस मिनट का अंतर है। पोर्ट ब्लेयर स्थित है। अब बताना है कि पोर्ट ब्लेयर जो है ये कहाँ पर स्थित है? मध्य अंडमान में, छोटा अंडमान में, उत्तरी अंडमान में या फिर दक्षिणी अंडमान में। पोर्ट ब्लेयर जो है ये कहाँ पर स्थित है? तो पोर्ट ब्लेयर है ये दक्षिणी अंडमान में स्थित है। कहाँ पर? दक्षिणी अंडमान में स्थित है। भारत का धुर दक्षिणी भाग की विषुवत रेखा से दूरी कितनी है? विषुवत रेखा से दक्षिणी भाग यानी कि भारत के दक्षिणी भाग का विषुवत रेखा से दूरी कितनी है? आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर, नौ सौ सोलह किलोमीटर, सात सौ छिहत्तर किलोमीटर या फिर आठ सौ सड़सठ किलोमीटर कितना है? तो इसका जो सही जवाब होगा ये क्या हो जाएगा? आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर। भारत का धुर दक्षिणी भाग विषुवत रेखा से आठ सौ छिहत्तर किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य पहले नेफा के नाम से जाना जाता था? पहले नेफा के नाम से कौन सा राज्य जाना जाता था? अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मणिपुर। अरुणाचल प्रदेश, असम, नागालैंड, मणिपुर, इनमें से कौन सा है जो कि पहले नेफा के नाम से जाना जाता था? तो ये है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश पहले नेफा के नाम से जाना जाता था। भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई कितनी है? एक हज़ार दो सौ किलोमीटर, पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर, छः हज़ार सौ किलोमीटर, सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर। तो भारत की स्थलीय सीमा की लंबाई जो है ये कितनी है? तो ये लंबाई है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर भारत की स्थलीय सीमा की कुल लंबाई है।
संघ शासित प्रदेश दादर और नागर हवेली भारत की निम्न में से किन राज्यों के बीच स्थित है? संघ शासित प्रदेश है दादर और नागर हवेली, ये भारत के निम्न में से किन राज्यों के बीच में स्थित है? मध्य प्रदेश व गुजरात, गुजरात व महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश व मध्य प्रदेश, गुजरात व मध्य प्रदेश। तो इसका जो सही जवाब होगा ये क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा गुजरात और महाराष्ट्र। दादर और नागर हवेली जो है ये गुजरात और महाराष्ट्र राज्यों के बीच में स्थित है। द्वीपों सहित भारत के तट रेखा की लंबाई कितनी है? द्वीपों सहित भारत के तट रेखा की जो लंबाई है ये कितनी है? सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर, आठ हज़ार किलोमीटर, छः हज़ार सौ किलोमीटर और छः हज़ार दो सौ किलोमीटर। तो द्वीपों सहित भारत के तट रेखा की जो लंबाई है ये लंबाई कितनी है? तो ये है सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर, सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर। निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा से राजस्थान सटा हुआ नहीं है? निम्नलिखित में से किस राज्य की सीमा से राजस्थान सटा हुआ नहीं है? हरियाणा, उत्तर प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र। हरियाणा, उत्तर प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र। तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा ये क्या हो जाएगा? ये होगा महाराष्ट्र। इनमें से महाराष्ट्र है जिससे कि राजस्थान सटा हुआ नहीं है। भारत की उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई कितनी है? उत्तर से दक्षिण तक की लंबाई भारत की कितनी है? तीन हज़ार एक सौ चौबीस किलोमीटर, तीन हज़ार चार सौ बारह किलोमीटर, दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर या फिर दो हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। उत्तर से दक्षिण की ओर भारत की जो लंबाई है वो बताना है कि ये कितनी है, तो ये हो जाएगा तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। निम्नलिखित में से वह क्षेत्र कौन सा है जिसकी सीमा अरुणाचल प्रदेश से, से नहीं लगती है? जिसकी सीमा जो है अरुणाचल प्रदेश से नहीं लगती है, ये क्षेत्र कौन सा है? भूटान, मणिपुर, असम, नागालैंड। भूटान, मणिपुर, असम, नागालैंड कौन सा है जिसकी सीमा जो है ये अरुणाचल प्रदेश से नहीं लगती है? तो ये हो जाएगा मणिपुर। मणिपुर की सीमा जो है ये अरुणाचल प्रदेश से नहीं लगती है। भारत की पूर्व से पश्चिम तक की लंबाई है, भारत की पूर्व से पश्चिम तक की जो लंबाई है ये कितनी है? तीन हज़ार एक सौ तैंतीस किलोमीटर, तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर, दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर या फिर तीन हज़ार तैंतीस किलोमीटर। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि भारत की पूर्व से पश्चिम की लंबाई कितनी है, तो ये उन दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर, दो हज़ार नौ सौ तैंतीस किलोमीटर।
निम्नलिखित में से वह राज्य क्षेत्र कौन सा है जिसकी सीमा मिजोरम से नहीं लगी हुई है? वो राज्य क्षेत्र बताना है जिसकी सीमा जो है मिजोरम से नहीं लगी हुई है। असम, त्रिपुरा, नागालैंड, म्यांमार। तो वो राज्य क्षेत्र बताना है जिसकी सीमा जो है मिजोरम से नहीं लगी हुई है, तो ये हो जाएगा नागालैंड। नागालैंड की सीमा मिजोरम से नहीं लगी हुई है। भारत की तट रेखा की लंबाई है। भारत के तट रेखा की लंबाई कितनी है? तो छः हज़ार एक सौ पचहत्तर किलोमीटर, छः हज़ार पाँच सौ किलोमीटर, छः हज़ार सौ किलोमीटर, छः हज़ार दो सौ किलोमीटर। तो भारत के तट रेखा की जो लंबाई है ये कितनी है? तो ये छः हज़ार सौ किलोमीटर यानी कि इकसठ सौ किलोमीटर है। भारत किस गोलार्ध में स्थित है? भारत जो है ये किस गोलार्ध में स्थित है? उत्तरी और पश्चिमी गोलार्ध में, उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में, उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में या फिर दक्षिणी और पूर्वी गोलार्ध में। तो भारत जो है ये उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है। कहाँ पर? उत्तरी और पूर्वी गोलार्ध में। भारत का क्षेत्रफल विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना है? तो भारत का जो क्षेत्रफल है ये विश्व के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? तो दो दशमलव आठ प्रतिशत, तीन दशमलव दो प्रतिशत, दो दशमलव दो प्रतिशत या फिर दो दशमलव चार प्रतिशत। तो ये जो हो जाएगा कितना हो जाएगा? ये होगा दो दशमलव चार प्रतिशत। कितना? दो दशमलव चार प्रतिशत। निम्नलिखित देशांतरों में कौन सा भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा यानी कि स्टैंडर्ड मेरिडियन कहलाता है? भारत की प्रमाणिक मध्याह्न रेखा या फिर स्टैंडर्ड मेरिडियन रेखा जो है वो कौन है? तो बयासी डिग्री तीस मिनट ईस्ट, पचासी डिग्री तीस मिनट ईस्ट, सतासी डिग्री तीस मिनट ईस्ट या फिर चौरासी डिग्री तीस मिनट ईस्ट। तो यहाँ पर हम लोगों को क्या देखना है कि कौन सा वो देशांतर है जो भारत का प्रमाणिक मध्याह्न रेखा है। तो ये कौन सा हो जाएगा? ये होगा बयासी डिग्री तीस मिनट ईस्ट, बयासी डिग्री तीस मिनट ईस्ट। भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत भाग पर्वतीय क्षेत्र अर्थात मध्य समुद्र तल से 2135 मीटर या अधिक ऊंचाई के अंतर्गत आता है? मध्य जो समुद्र तल है उससे 2135 से मीटर या फिर उससे अधिक की ऊंचाई वाला भाग जो है वो कितना है, यानी कि कितना प्रतिशत भाग जो है ये पर्वतीय क्षेत्र है।
तो सत्ताईस दशमलव सात प्रतिशत, तैंतालीस प्रतिशत, दस दशमलव सात प्रतिशत या फिर अट्ठारह दशमलव छः प्रतिशत। इसका सही जवाब जो होगा ये क्या होगा? दस दशमलव सात प्रतिशत। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन अर्थात गलत कथन को बताना है। पाक जल संधि भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित है। भारत का दक्षिणतम बिंदु छः डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। भारत का दक्षिणी बिंदु पिग्मेलियन पॉइंट है। भारत की कुल समुद्री सीमा की लंबाई सात हजार पाँच सौ सोलह दशमलव चार किलोमीटर है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि इनमें से बताना है कि कौन सा असत्य है। दो नंबर में हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर छः डिग्री चार मिनट दिया हुआ है तो ये मिसप्रिंट हो गया है। यहाँ पर क्या होना चाहिए? आठ डिग्री चार मिनट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? आठ डिग्री चार मिनट होना चाहिए। तब हम लोग देखेंगे अब यहाँ पर कि पाक जल संधि भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित है। भारत का दक्षिणतम बिंदु आठ डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। भारत का दक्षिणतम बिंदु पिग्मेलियन पॉइंट है और भारत की कुल समुद्री सीमा की लंबाई सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर है। कहीं दशमलव छः किलोमीटर भी आप लोगों को देखने को मिल सकता है। तो इसका जो सही जवाब होगा, यानी कि इसमें से जो गलत है वो कौन सा हो जाएगा? तो ये पाक जल संधि भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित है। पाक जल संधि जो है ये भारत और पाकिस्तान के बीच स्थित नहीं है, बल्कि ये भारत और श्रीलंका के बीच में स्थित है। इसके बाद से भारत का दक्षिणतम बिंदु आठ डिग्री चार मिनट है। दक्षिणतम यानी अक्षांश आठ डिग्री चार मिनट है। दक्षिणतम बिंदु की अगर हम लोग बात करते हैं ओवरऑल इंडिया की, तो ये पिग्मेलियन पॉइंट हो जाएगा। इंदिरा पॉइंट जो कि अंडमान निकोबार का दक्षिणतम बिंदु है, इसे ही पिग्मेलियन पॉइंट भी कहा जाता है। और भारत की कुल समुद्री सीमा की लंबाई पूछ रहा है तो ये सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव पाँच किलोमीटर हो गया। अगर मुख्य भारत की समुद्री सीमा की लंबाई पूछे तो ये छः हज़ार एक सौ किलोमीटर होगा। संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर पर्वत और पहाड़ियों का विस्तार पाया जाता है? संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर पर्वत और पहाड़ियों का विस्तार पाया जाता है? तो उनतीस दशमलव तीन प्रतिशत, तैंतालीस प्रतिशत, दस दशमलव सात प्रतिशत या फिर अट्ठारह दशमलव छः प्रतिशत। तो इसका जो सही जवाब होगा ये क्या होगा? उनतीस दशमलव तीन प्रतिशत। निम्नलिखित में से कौन सा कथन है जो कि असत्य है? बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन है असत्य है। तो भारत का देशांतरीय विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट पूर्व से पूर्वी देशांतर से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर तक है।
भारत के मुख्य स्थलखंड का अक्षांशीय विस्तार छः डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तक है। भारत के स्थल सीमा की लंबाई पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर है। भारत के मुख्य स्थल की से समुद्री सीमा की लंबाई इकसठ सौ किलोमीटर है। तो इसमें हमें बताना है कि गलत कौन सा है, यानी कि असत्य कथन यहाँ पर हमें बताना है कि कौन सा होगा। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि भारत भारत के मुख्य स्थल का अक्षांशीय विस्तार जो है ये छः डी छः डिग्री चार मिनट उत्तरी अक्षांश से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश है, जो कि गलत है। संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर पठार का विस्तार पाया जाता है? पठार का विस्तार कितने भाग पर पाया जाता है? तो सत्ताईस दशमलव सात प्रतिशत, उनतीस दशमलव तीन प्रतिशत, दस दशमलव सात प्रतिशत या फिर अट्ठारह दशमलव छः प्रतिशत। संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर पठार का विस्तार पाया जाता है? तो पठार का विस्तार जो है ये सत्ताईस दशमलव सात प्रतिशत पर पाया जाता है। विश्व के दो दशमलव चार प्रतिशत क्षेत्रफल में भारत विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या का पोषण करता है? विश्व के दो दशमलव चार प्रतिशत क्षेत्रफल में भारत विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या का पोषण करता है? सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत, इक्कीस प्रतिशत, ग्यारह प्रतिशत, चौदह प्रतिशत। तो इसका जो सही जवाब होगा ये क्या होगा? सत्रह दशमलव पाँच प्रतिशत। संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर मैदान का विस्तार पाया जाता है? संपूर्ण भारत के कितने प्रतिशत भूभाग पर मैदान का विस्तार पाया जाता है? सत्ताईस दशमलव सात प्रतिशत, तैंतालीस प्रतिशत, दस दशमलव सात प्रतिशत या फिर अठारह दशमलव छः प्रतिशत। तो इसका जो सही जवाब होगा ये क्या होगा? तैंतालीस प्रतिशत। क्या होगा? तैंतालीस प्रतिशत। न्यू मूर द्वीप किन दो देशों के मध्य विवाद का कारण है? न्यू मूर द्वीप जो है वो किन दो देशों के मध्य विवाद का कारण है? तो ब्रिटेन और अर्जेंटीना, इजराइल और सीरिया, भारत और श्रीलंका, भारत और बांग्लादेश। न्यू मूर द्वीप, न्यू मूर द्वीप जो है ये किन दो देशों के बीच विवाद का कारण है? तो ये भारत और बांग्लादेश के बीच है। कहाँ? भारत और बांग्लादेश के बीच।
भारत की प्रादेशिक जल सीमा यानी टेरिटोरियल वाटर समुद्र तट से कितने समुद्री मील की दूरी तक है? भारत के प्रादेशिक जल सीमा समुद्र तट से कितने समुद्री मील की दूरी तक है? तो ये हो जाएगा 111 मील, 200 मील, 12 मील या फिर 24 मील। तो इसका सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब होगा 12 मील। भारत का एकांतिक आर्थिक क्षेत्र यानी एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन संलग्न क्षेत्र के आगे कितने समुद्री मील की दूरी तक है? भारत का एकांतिक आर्थिक क्षेत्र जो है ये संलग्न क्षेत्र के आगे कितने समुद्री मील तक है? तो ये कितने समुद्री मील तक हो जाएगा? 300 मील, 400 मील, सौ, एक सौ मील या फिर 200 मील। तो इसका सही जवाब जो होगा ये क्या हो जाएगा? 200 मील, 200 मील। निम्नलिखित में से कौन सा एक केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? केंद्र शासित प्रदेश कौन सा एक है जो कि नहीं है? लक्षद्वीप, पुदुचेरी, त्रिपुरा, दमन एवं द्वीप। इनमें से कौन है जो कि केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? तो ये जो त्रिपुरा है ये केंद्र शासित प्रदेश नहीं है। भारत में कितने राज्य समुद्री तटरेखा में है? समुद्री तटरेखा में कितने राज्य हैं? तो नौ, दस, सात या आठ। नौ, दस, सात या आठ। तो इसका सही जवाब हो जाएगा कितना? नौ। नौ राज्य ऐसे हैं जो कि समुद्री तटरेखा में आते हैं। किस भारतीय राज्य की सीमा सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? किस भारतीय राज्य की सीमा जो है ये सर्वाधिक राज्यों की सीमा को स्पर्श करती है? तो उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर असम। तो इसका जो सही जवाब होगा ये क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश। क्या होगा? उत्तर प्रदेश। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब होगा उत्तर प्रदेश। भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? किस राज्य की तटरेखा जो है ये सबसे लंबी है? गुजरात, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, केरल। केरल। गुजरात, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, केरल। तो इसका जो सही जवाब है ये क्या हो जाएगा? गुजरात। निम्नलिखित में से कौन सा नगर कर्क रेखा के निकटतम दूरी पर अवस्थित है? निम्नलिखित में से कौन सा नगर है जो कि कर्क रेखा की निकटतम दूरी पर अवस्थित है? तो ये जबलपुर, उज्जैन, अगरतला, गांधीनगर। जबलपुर, उज्जैन, अगरतला या फिर गांधीनगर। तो इसका जो सही जवाब होगा ये क्या हो जाएगा? अगरतला। क्या होगा? अगरतला।
निम्नलिखित भारतीय राज्यों में से किससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? कर्क रेखा जो है ये किससे होकर के नहीं गुजरती है? किस राज्य से? गुजरात, झारखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो यहाँ पर उत्तर प्रदेश से कर्क रेखा नहीं गुजरती है। गुजरात, झारखंड और मध्य प्रदेश से गुजरती है, लेकिन उत्तर प्रदेश से नहीं गुजरती है। निम्न नगरों में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? भारतीय राज्य भारतीय नगरों में से कौन सा भारतीय राज्य कर्क रेखा के उत्तर में स्थित है? तो ये झारखंड है, त्रिपुरा है, मणिपुर, मिजोरम। झारखंड, त्रिपुरा, मणिपुर, मिजोरम। तो इसका सही जवाब क्या होगा? मणिपुर। कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? भारत के मध्य से होकर कौन सी अक्षांश रेखा गुजरती है? तो विषुवत रेखा, आर्कटिक रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा। कौन सी अक्षांश रेखा भारत के मध्य से होकर गुजरती है? तो भारत के मध्य से होकर के कर्क रेखा गुजरती है। कौन सी? कर्क रेखा। भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड का भाग था जिसे कहा जाता था। भारतीय उपमहाद्वीप जो है ये मूलतः एक विशाल भूखंड का भाग था जिसे क्या कहा जाता था? इंडियाना, गोंडवाना लैंड, ज्यूरेसिक भूखंड या फिर आर्यावर्त। इसे क्या कहा जाता था? तो इसे कहा जाता था गोंडवाना लैंड। इसे क्या कहा जाता था? गोंडवाना लैंड कहा जाता था। कर्क रेखा भारत के कितने राज्य से होकर गुजरती है? कर्क रेखा जो है ये भारत के कितने राज्यों से होकर के गुजरती है? सात, आठ, पाँच, छः। सात, आठ, पाँच, छः। कितने राज्यों से होकर के गुजरती है ये? तो ये गुजरती है आठ राज्यों से होकर। कर्क रेखा जो है ये भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। भारत का क्षेत्रफल कितना है? भारत का जो क्षेत्रफल है ये कितना है? तो बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, बत्तीस लाख सतासी हजार छः सौ उन्यासी वर्ग किलोमीटर, बत्तीस लाख संतावन हजार चार सौ पाँच वर्ग किलोमीटर या फिर बत्तीस लाख अड़सठ हजार दो सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर। तो इसका जो सही जवाब होगा ये क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब कितना होगा? इसका सही जवाब हो जाएगा बत्तीस लाख सतासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। बत्तीस लाख सत्तासी हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। निम्नलिखित में से किस राज्य से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है? कर्क रेखा किस राज्य से इसमें से नहीं गुजरती है? राजस्थान, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, गुजरात। राजस्थान, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, गुजरात। तो सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? सही जवाब इसका क्या होगा? उड़ीसा। उड़ीसा से कर्क रेखा नहीं गुजरती है। उड़ीसा से कर्क रेखा नहीं गुजरती है।
भारत का एकमात्र शीत मरुस्थल है। भारत का एकमात्र शीत मरुस्थल कौन सा है? लाचेन, चंबा, लद्दाख, पूर्वी कामेंग। भारत का एकमात्र शीत मरुस्थल है तो शीत मरुस्थल जो है भारत का ये कौन सा है? तो ये हो जाएगा लद्दाख। कौन सा होगा? लद्दाख होगा। भारत का वह राज्य जिससे होकर कर्क रेखा गुजरती है। भारत का वह राज्य कौन सा है जिससे होकर के कर्क रेखा गुजरती है? बिहार, झारखंड, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश। तो कर्क रेखा इनमें से किस राज्य से होकर के गुजरती है? तो ये झारखंड से होकर के गुजरती है। जम्मू कश्मीर राज्य का वह हिस्सा जिस पर चीन का अधिकार है क्या कहलाता है? जम्मू कश्मीर का वह, जम्मू कश्मीर राज्य का वह हिस्सा जिस पर चीन का अधिकार है वो क्या कहलाता है? तो ये सियाचिन क्षेत्र कहलाता है, अक्साई चीन कहलाता है, गिलगिट क्षेत्र कहलाता है या फिर छो मोरारी क्षेत्र कहलाता है। ये क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है अक्साई चीन। क्या कहलाता है? अक्साई चीन कहलाता है। भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणी नोक है। भारत की मुख्य भूमि का जो सबसे दक्षिणतम बिंदु है ये कौन सा है? Indira col, Nariman point, Indira point, Calimere point. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा? तो ये है इंदिरा पॉइंट। क्या है ये? ये है इंदिरा पॉइंट। तो यहाँ पर हम लोग एक चीज़ देखेंगे कि ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो हमने बता दिया इंदिरा पॉइंट है, लेकिन भारत की यहाँ पर मुख्य भूमि पूछ रहा है। मुख्य भूमि का दक्षिणी नोक कौन सा है? तो मुख्य भूमि का जो दक्षिणी नोक होगा ये कौन सा हो जाएगा? ये होगा केप कोमोरिन, केप कोमोरिन होगा। ठीक है, ये होगा मुख्य भूमि का दक्षिणी पॉइंट जो कि कहाँ पर है? जो कि है कन्याकुमारी। कहाँ पर है ये? ये है कन्याकुमारी, तमिलनाडु। कन्याकुमारी तमिलनाडु में ये स्थित है। केप कोमोरिन कन्याकुमारी तमिलनाडु में ये स्थित है। ठीक है, ये भारत के मुख्य भूमि का दक्षिणी नोक है। जबकि इंदिरा पॉइंट जो है ये भारत की मुख्य भूमि से दूर, यानी कि समस्त भारत की अगर बात की जाए तो उसका दक्षिणी पॉइंट होगा इंदिरा पॉइंट। कोच्चि का जुड़वा नगर है। कोच्चि का जुड़वा नगर कौन सा है? अलेम्पी, कोट्टायाम, एर्नाकुलम, अलवाय। एलएमपी, कोट्टायम, एर्नाकुलम, अलवाय। तो इनमें से कौन सा होगा? तो ये क्या हो जाएगा? एर्नाकुलम। कोच्चि का जुड़वा नगर एर्नाकुलम।
भारत के दक्षिण में सबसे दूरस्थ स्थल कौन है? भारत के दक्षिण की अगर हम लोग बात करते हैं, भारत के दक्षिण में सबसे दूरस्थ स्थल जो है ये कौन सा है? तो ये इंदिरा पॉइंट है, पोर्ट ब्लेयर है, कैप कोमोरिन है या फिर पॉइंट कैलिमी है। तो भारत के दक्षिण में दूरस्थ स्थल जो है ये कौन सा हो जाएगा? तो ये होगा इंदिरा पॉइंट। हैदराबाद का जुड़वा नगर है। हैदराबाद का जुड़वा नगर कौन सा है? तो आसिफाबाद, आदिलाबाद, निज़ामाबाद, सिकंदराबाद। हैदराबाद का जुड़वा नगर है सिकंदराबाद। कौन सा है? सिकंदराबाद। इंदिरा पॉइंट का अन्य नाम है। इंदिरा पॉइंट का और भी कुछ नाम है तो वो नाम कौन सा है? ला ही चिंग, पिग्मेलियन पॉइंट, पार्सन पॉइंट, इनमें से सभी, इनमें से सभी। तो इंदिरा पॉइंट का अन्य नाम कौन सा है? तो इसका नाम ला ही चिंग भी है, पिग्मेलियन पॉइंट भी है और पार्सन पॉइंट भी है। तो सही जवाब होगा इनमें से सभी। वर्तमान में भारत में किस स्थान को सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है? किस स्थान को सफ़ेद पानी के नाम से जाना जाता है? कारगिल, सियाचिन, लेह, लद्दाख। सफ़ेद पानी के नाम से किस क्षेत्र को जाना जा रहा है? तो सियाचिन को। किसे? सियाचिन को। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भूमध्य रेखा के निकटतम स्थित है? कौन सा स्थान है जो कि भूमध्य रेखा के निकटतम स्थित है? तो ये इंदिरा पॉइंट है, इंदिरा कॉल है, कैप कोमोरिन है या फिर रामेश्वरम है। तो भूमध्य रेखा के नज़दीक इसमें से कौन सा आएगा? तो ये होगा इंदिरा पॉइंट। दक्षिण गंगोत्री क्या है? दक्षिण गंगोत्री जो है ये क्या है? तो उत्तरी ध्रुव में स्थापित भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र है। अंटार्कटिका में स्थापित भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र है। प्रायद्वीपीय भारत की एक नदी है या फिर भारतीय नौसेना का युद्धक जलपोत है। तो दक्षिणी गंगोत्री जो है ये क्या है? तो ये है अंटार्क अंटार्कटिका में स्थापित भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र। क्या है ये? अंटार्कटिका में स्थापित भारतीय वैज्ञानिक अनुसंधान केंद्र। भारतीय भूमि का सर्वाधिक उत्तरी भाग है। भारतीय भूमि का सर्वाधिक उत्तरी भाग कौन सा है? तो ये होगा Pygmalion point, Indira col, Indira point, Parson point. तो भारतीय भूमि का सर्वाधिक उत्तरी भाग की अगर हम लोग बात करें तो ये कौन सा हो जाएगा? तो ये हो जाएगा इंदिरा कॉल। क्या होगा? इंदिरा कॉल। याद रखें इंदिरा पॉइंट अलग है और इंदिरा कॉल जो है ये अलग है।
थार मरुस्थल कहाँ स्थित है? थार मरुस्थल जो है ये कहाँ स्थित है? पंजाब में, हरियाणा में, गुजरात में या फिर राजस्थान में? थार मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है कहाँ पर? राजस्थान में। थार मरुस्थल कहाँ स्थित है? तो थार मरुस्थल राजस्थान में स्थित है। भारत का दक्षिणतम स्थान इंदिरा पॉइंट निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? भारत का दक्षिणतम स्थान इंदिरा पॉइंट निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? लक्षद्वीप में, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, तमिलनाडु, केरल। तो इसका जो सही जवाब होगा ये क्या हो जाएगा? ये कहाँ पर स्थित है इंदिरा पॉइंट? तो ये है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में स्थित है।